नमस्कार सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel Piyush Mishra 13 पर। और आज हम बात करने वाले हैं जो Ved Vyas के Mahabharat का जो इकतीसवां विषय है, नारद राजसूय यज्ञ और जरासंध, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को प्लीज एंड तक देखिए अच्छे से समझने के लिए स्टोरी को। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए आपके फ्रेंड्स और relatives के साथ, ताकि हमारे चैनल ग्रो कर सके। तो शुरुआत करते हैं। हमने पिछले विषय में पढ़ा था कि खांडव वन का दहन हुआ था या उसको आग लगाया गया था। और खांडव वन के दहन के बाद जो मय दानव था वो कृष्ण और अर्जुन के पास आकर उसने कहा कि खा कि खांडव वन के दहन होने के कारण मुझे रक्षा मिली है और आपने मेरा जीवन रक्षा करके मेरा बहुत उपकार किया है और मैं इसके प्रतिदान में मैं आपके लिए कुछ कार्य करना चाहता हूँ। तो अर्जुन ने कहा कि किसी उपकार के बदले प्रत्युपकार लेना मेरा धर्म नहीं है, तुम हमारे बंधु होकर रहो, यही यही सही है। और कृष्ण ने कहा कि मय दानव, तुम अगर हमें सचमुच संतुष्ट करना चाहते हो तो जाओ युधिष्ठिर के युधिष्ठिर के हित के लिए ऐसा एक गृह निर्माण करो जो कि इंद्र के देवसभा से भी बहुत अच्छा होगा। तो मैं दानव ने ऐसे गृह निर्माण करना शुरू किया और कृष्ण इंद्रप्रस्थ में बहुत दिन तक रह गए और अपने पिता को देखने के लिए वो द्वारका लौट जाने के लिए वो उत्सुक है और वो वापस लौट गए। युधिष्ठिर और उनके चार भाई बहुत समय तक कृष्ण के कृष्ण को छोड़ने के लिए गए और उनको विदाई दिया। और एक दिन मय दानव ने जो राज्यसभा निर्माण किया था तो वहां पे नारद ऋषि आकर पहुंच गए और उन्होंने राजा को बहुत उपदेश दिया, बहुत ही उपकारी उपदेश उन्होंने दिया। और उपदेश सब देने के बाद युधिष्ठिर ने नारद को प्रणाम किया और उनका उपदेश मानकर चलने के लिए उनको उन्होंने प्रतिज्ञा किया। और नारद ने विदाई लेने से पहले कहा कि युधिष्ठिर, तुम पृथ्वी जय करने के समर्थ हो और तुम्हारे वीर भ्राता भी तुम्हारा तुम्हारे आज्ञा मानकर चलने के लिए व्याकुल है। और इस अवस्था में तुम राजागण के प्रिय और श्रेष्ठ कर्म राजस्व राजस्व यज्ञ जो है वो अभी करो। तो युधिष्ठिर राजस्व यज्ञ करने के लिए उन्होंने अपने भाइयों के साथ मंत्रणा किया और यह बातचीत किया। मंत्री, ब्राह्मण और ऋषिगण को भी बुलाया। इसके बारे में सबने कहा कि यज्ञ कीजिए, पर युधिष्ठिर का मन फिर भी शांत नहीं हुआ। उन्होंने सोचा कि श्री कृष्ण को पूछते तो अच्छा होगा और श्री कृष्ण को निमंत्रण देते हुए दिया और श्री कृष्ण वापस आ गए इंद्रप्रस्थ को। तो कृष्ण ने कहा कि हे युधिष्ठिर, हे राजा, आप सब आपको देखे तो राजसूय यज्ञ करने के लिए आप तो योग्य हैं, पर मगध सम्राट जो जरासंध है, मगध राज जरासंध, वो रहने तक आप राजसूय यज्ञ नहीं करने सक, कर सकते, क्योंकि पूरे पृथ्वी को जय किए बिना आप सम्राट नहीं बन सकते। और जरासंध के प्रताप से अभी पूरा भारतवर्ष कांप रहा है। और शिशुपाल प्रतापी शिशुपाल वो जरासंध का सेनापति है। और तुम्हारे पिता पांडु के मित्र बलशाली राजा भगदत्त और राजा मुरु दंत बक्र ये सब उनके कब्जे में है जरासंध के कब्जे में। और मेरे जो ससुर हैं महाबली भीष्मक, राजा महाबली भीष्मक, वो भी उनके बंदी होकर हैं। और तुम जानते हो कि कंस के निधन के बाद जरासंध ने कैसे मथुरा आक्रमण किया और हम सब यदुवंशियों को मथुरा छोड़कर आना पड़ा द्वारका को। और जो जरासंध है वो अभी छियासी राजाओं को बलि चढ़ाने के लिए उन्होंने उनको बंदी करके रखा है। तो जरासंध जब तक है आप कैसे सम्राट बन सकते हैं और राजस्व यज्ञ कर सकते हैं। इसलिए यज्ञ करने के लिए आपको जो बंदी राजा है उनको मुक्त करना पड़ेगा और जरासंध को परास्त करना पड़ेगा। युधिष्ठिर ने कहा कि हे कृष्ण, राजसूय यज्ञ करने के लिए मेरा तुम्हारे ऊपर बहुत भरोसा था, पर तुमने जैसे जब कहा कि जरासंध के डर में मथुरा छोड़कर तुम आ गए तो मुझे नहीं लगता कि हमारा साहस है उन्हें परास्त करने का। और हम शांति के साथ हमारे राज्य में ही संतुष्ट रहकर शासन करना चाहिए। तो भीम ने कहा कि नहीं, हम ऐसे, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। श्री कृष्ण नीति में निपुण है और मेरे पास बल है और अर्जुन के पास जयलाभ करने की योग्यता। और अगर श्री कृष्ण मैं और अर्जुन मिल जाए तो जरासंध को ज़रूर ज़रूर मार सकते हैं। तो युधिष्ठिर ने कहा कि मैं अपने स्वार्थ के लिए जरासंध को मार, मारने के लिए तुम्हें नहीं भेज सकता। भीम और अर्जुन मेरे दो आंख के जैसे हैं और कृष्ण मेरे मन। तो मन और आंख के बिना मनुष्य कभी भी जीवित नहीं रह सकता। जरासंध इतना बलवान है कि पृथ्वी में कोई भी उसे परास्त नहीं कर सकता। और मैं अभी राजसूय का आशा में अभी छोड़ रहा हूँ। और अर्जुन ने कहा कि आप अपने आप को क्यों असमर्थ समझ रहे हैं? मेरे पास इतने दिव्यास्त्र और धनु है और किसी भी दुर्जय शत्रु को मैं वश में करके उसे हरा सकता हूँ। और हम ज़रूर विजयी हो सकते हैं। तो कृष्ण ने कहा कि अर्जुन भरतवंश के योग्यता के बारे में उन्होंने कहा, और मृत्यु कब आएगा ये भी हम नहीं जानते। अगर युद्ध भी नहीं करोगे तो ऐसा नहीं कि हम जीवित ही रहेंगे, हमें कभी तो मरना पड़ेगा। इसलिए युद्ध करके अगर स्वर्ग प्राप्ति होगी तो यही बेहतर है, अर्जुन ने ये भी कहा। तो युधिष्ठिर ने कहा, ठीक है, भीम और अर्जुन श्री कृष्ण के साथ चले और फिर वो सब चलने लगे। अर्जुन, श्री कृष्ण और भीम जरासंध को मारने के लिए वो चले। और पर जाने से पहले श्री कृष्ण ने कहा कि अभी जरासंध का मृत्यु का समय आ चुका है और उसके जो जामाता है या जो जरासंध है वो कंस के ससुर हैं और कंस तो मर चुके हैं, डिम्बक भी डिम्बक जैसे सेनापति भी मर मर चुके हैं, इसलिए दंड युद्ध द्वारा ही अभी हम मार सकते हैं जरासंध को। और हम अगर उनको चुनौती देंगे युद्ध करने का तो वो ज़रूर आएँगे और भीम के हाथों में मरेंगे। तो युधिष्ठिर ने कहा कि आपको जो चाहिए वो करिए, पर और आप आगे आगे जाइए और अर्जुन आपके पीछे चलेंगे और भीम उनके पीछे। तो इसी प्रकार कृष्ण, अर्जुन और भीम ब्राह्मण के रूप धारण करके वो मगध की ओर चलने लगे और मगध के राजधानी गिरिब्रज के पास पहुँच गए। तो यही था आज का विषय। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में और वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। और प्लीज़ चैनल के, को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल सब्सक्राइब आइकन के बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियोस को नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए आपके फ्रेंड्स और relatives के साथ ताकि हमारा चैनल ग्रो कर सके। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए हमारे चैनल का, आपका सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।